देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर आपके लिए छठा प्रश्न है और छठा प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो कराते हैं आपके लिए। लिखा है 636 योगफल प्राप्त करने के लिए समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी जो दी गई है वो मैं लिख देता हूं 9 17 25 ये दी गई है, और डॉट डॉट के कितने पद होंगे, जो कि सम दिया गया है, योगफल दिया गया है आपके लिए 636 ये दिया गया योगफल है। तो योगफल अगर दिया गया और सीरीज भी दी गई है, हम आपके लिए योगफल दिया गया है यानी एस एन दिया गया है 636। आपसे पूछा गया है इसके पद क्या होंगे, इसके पद नहीं पता है कितने हैं, तो निकाल सकते हैं हम। कैसे निकालेंगे ध्यान से सुनिए। ये लिखा है सीरीज, तो ए का मान हो गया आपके लिए 9 और डी का मान कितना हो जाएगा तो T two minus T one यानी 17 माइनस नौ कितना आ जाएगा बेटा, तो यहां पर हो जाएगा 8। 8 का अंतर चल रहा है, डी का मान 8 है। अगर डी का मान 8 है तो इस हिसाब से क्या करेंगे, योगफल दिया गया है, योगफल दिया गया है एस एन बराबर 636, तो एस एन का जो फार्मूला होता है वही होता है एन बटे दो, टू इंटू ए, ए का मान है 9 plus N minus one into D, N का मान पता ही नहीं है, N minus one into D का मान है हमारे पास 8 और बराबर में आ गया 636। क्लियर है, एन का मान निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं, अभी देखो निकाल के दिखाते हैं आपके लिए। तो एन बटे दो, नौ दूनी अठारह हो गया, प्लस ये देखो लिखा हुआ है 8 की गुणा एन से हो जाएगी तो आठ एन, आठ की गुणा माइनस से हो जाएगी तो माइनस का 8 हो जाएगा, बराबर में 636 ये है। और एन बटे दो, ये 18 में से 8 चला जाएगा तो बचेगा 10 प्लस आठ एन, 10 प्लस आठ एन बराबर में 636 ये आ गया। तो ये लिखेंगे इधर एन बटे दो, दस प्लस आठ एन बराबर में 636 ये है, ये आपके लिए है, यहां तक पहुंच गए हैं। अब क्या करेंगे, यहां पर एन बटे दो के अंदर अंदर गुणा करा देंगे, एन बटे दो गुणे दस प्लस एन बटे दो गुणे आठ एन बराबर में 636 ये आ गया। तो दो से इसकी कराओ, दो पंजे दस और दो चक्के आठ, यहां पर हो गया आपके लिए पांच एन और यहां हो गया आपके लिए पांच एन, ये हो गया। और यहां एन की गुणा 4 से हो जाएगी तो इसका मतलब ये हुआ प्लस का फोर एन बराबर में 636। तो पांच एन और चार एन मिलकर के कितना हो गया नौ एन बराबर में 636। तो एन बराबर हो जाएगा 636 बटे में 9। तो 9 से इसको भाग कर देंगे यहाँ पर तो कितना आ जाएगा, पहले तो यहाँ पर ऐसा करिए, तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, तीन इक्कम तीन, तीन दूनी छः, ये आ गया। अब तीन से इसको भाग करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा तीन से दो सौ बारह के लिए भाग करेंगे, तीन सत्ते इक्कीस, ये आ जाएगा, खत्म हो जाएगा, दो बचेगा, पॉइंट लगाएंगे यहाँ पर और बीस हो जाएगा और तीन छाक अठारह हो जाएगा और फिर दो बचेगा। यानी सेवन पॉइंट सिक्स का मतलब क्या हुआ, लगभग लगभग सातवां पद, सातवां पद का जो योग होगा वो कितना होगा यहाँ पर, वो योग होगा आपके लिए तीन छह सौ छत्तीस, कितना होगा, छह सौ छत्तीस होगा योग। इस तरीके से यहाँ पर हम इसका एन का मान निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर आपके लिए प्रश्न हो चुका है छठा, और आपके लिए और भी बहुत सारे प्रश्न हैं जो कि हम करेंगे। तो यहाँ पर हम आपके लिए सातवां प्रश्न करा देते हैं। देखिए सातवां प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए सातवां प्रश्न क्या है, देखिए सातवां प्रश्न यहीं पर करा देते हैं। तो सातवां प्रश्न कह रहे हैं किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद पांच है, इसका मतलब पहला पद पांच दिया गया है, ठीक है, पहला पद पांच दिया गया है, अंतिम पद पैंतालीस है यानी एल का मान पैंतालीस है, और योग 400 है यानी एस एन बराबर दिया गया है 400, लेकिन आपको ये नहीं मालूम है जो है इसमें पदों की संख्या कितनी है और सर्वांतर इसका कितना है ये नहीं मालूम है। तो एल बराबर हमारे पास 45 तो दिया गया है, ठीक है, ना तो डी मालूम है ना कुछ मालूम है, यहाँ पर एस एन का मान दिया हुआ है। तो दो तरीके से एल का मान जो होता है अंतिम पद का वो लगा दीजिए, यानी पद तो है कोई ना कोई अंतिम पद है, तो अंतिम पद के लिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं एल बराबर A plus N minus one into D, ये होता है अंतिम पद दिया गया है, तो यानी 45 रख दो, 45 बराबर ए का मान है पांच plus N minus one into D, ये है। अब इसमें ना तो आपके लिए डी दिया गया है ना ही कोई टर्म दी गई है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं 45 और 5 को इधर ले आएंगे माइनस का 5 बराबर में n minus one into D, ये आ गया। 45 में से 5 चला जाएगा तो 40 बराबर n minus one into D, ये आ गया, इतना रहेगा। n minus one into D का मान 40 है, और आपको मालूम है एस एन का मान होता है n upon two, two A, A का मान हमारे पास 5 plus n minus one into D, D का मान हमारे पास कुछ नहीं है, डी का मान ऐसे लिखेंगे और बराबर में इसका योग दिया गया 400। तो इसको हम आगे सॉल्व करेंगे और देखेंगे ध्यान से कैसे सॉल्व करते हैं। यहां पर अब जरा देखते हैं, ये जो लिखा हुआ है पांच दूनी दस हो जाएगा, तो यहां पर हम आपके लिए लिख देते हैं, देखिए यहीं से देख लेंगे। तो n बटे दो, n बटे दो, पांच दूनी दस दस हो गया plus n minus one into D की वैल्यू है यहाँ पर चालीस, तो वो रख देते हैं n minus one into D की वैल्यू चालीस हो गई और बराबर में चार सौ। ये है, बस यहाँ पर स्टेप देख लेंगे, दो मिनट का स्टेप है, कुछ है नहीं ज्यादा। चालीस और दस पचास हो गया, यानी एन बटे दो, और ये जो पचास हुआ है वो नीचे चला जाएगा, तो भाई मेरे चार सौ बटे में पचास हो जाएगा, एक जीरो से जीरो पाँच अट्ठे चालीस, यानी एन बटे दो बराबर में हमारे पास आ गया आठ, और एन का मान आ जाएगा हमारे पास आठ गुणे दो यानी सोलह। तो एन का मान यहाँ पर हमारे पास सोलह आ चुका है। और बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न हमने आपके लिए करा दिया, देखो दो मिनट में करा दिया और कोई टेंशन भी नहीं है, और प्रश्न हमारा सातवां खत्म हो चुका है। तो अगली वीडियो में जब हम मिलेंगे तो करीब बहुत ही अच्छे प्रश्नों को करेंगे, क्योंकि ये प्रश्न जो है आपके लिए बहुत टाइम टेकिंग वाले भी हैं, और कहने का मतलब अगर हम तेज कराते हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा बेटा, तो इसलिए हम बहुत ही आपके लिए धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं, क्योंकि लॉन्ग सवाल है, लॉन्ग सवाल को समझने में थोड़ा सा टाइम लगता है और काफ़ी जो है स्टेप बाय स्टेप समझना पड़ता है। तो इस तरीके से यहाँ पर सीखते रहिए, और जब हम अगली नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तो भी बहुत सारे प्रश्न हैं, दीर्घ उत्तरीय भी प्रश्न हैं इस एक्सरसाइज में, तो सभी सीखने को मिलेंगे। आप इसी तरीके से देखते रहिए। Thank you for watching this video.